हाय, मैं Pooja, welcome back to my channel Sunshine Pooja. कैसे हो आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज मैं एक रेमेडी आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। इसको आपको नाइट में लगाना है और जैसे मैं बता रही हूँ आपको इसी तरह से लगाना है। गर्मियाँ इतनी तेज़ हो गई है ना, धूप इतनी तेज़ निकल रही है और धूप की वजह से जो हमारे चेहरे पे पसीना निकल रहा है, उस वजह से हमारे चेहरे का जो कलर है ना वो डल होता जा रहा है, हमारी स्किन मुरझाती जा रही है, चेहरे पे अनेक तरह की प्रॉब्लम आती जा रही है। मगर इतना टाइम भी नहीं है हमारे पास कि हम अपनी स्किन के लिए कुछ कर सकें। बट दोस्तों, आपको अपने चेहरे के लिए, आपके स्किन के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर करना चाहिए। अगर आपको डे में टाइम नहीं मिल पा रहा है तो आज मैं जो रेमेडी आपके लिए लेके आई हूँ, आप इसको नाइट में यूज करो। बस 10 से 15 मिनट आप इसको यूज करो, फिर देखो कि आपकी स्किन में कितना सुंदर निखार आता है। जब आप मॉर्निंग में सो के उठोगे ना तो आपकी स्किन फ्रेश लगेगी और दिन भर आपको अपनी स्किन की चिंता करने की ज़रूरत भी नहीं रहेगी। बट आपको टाइम देना होगा, नाइट में आपको ये ज़रूर करना है। आप अगर ये डेली करना चाहो तो डेली भी कर सकते हो, बट वीक में आपको ये 3 बार तो करना ही है। आपकी स्किन के लिए इतना तो आप कर ही सकते हो। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बताती हूँ कि इसको बनाना कैसे है और इसको अप्लाई कैसे करना है। उससे पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल और बेल आइकॉन भी प्रेस कर दीजिएगा, तो शेयर भी कर दीजिएगा अगर आपको बहुत अच्छा लगा तो। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं इसको बनाना कैसे है।
इसको आपको रात में सोने से पहले लगाना है। पहले आप अपने चेहरे को अच्छे से clean कर लीजिए, उसके बाद पूरे फेस पे इसको लगा लीजिए और हल्के हाथों से आपको मसाज करना है। इसको लगाने से पहले आपको ये ध्यान में रखना है कि आपके चेहरे पे पहले से कुछ लगा हुआ ना हो और आपके हाथ भी एकदम क्लीन रहे। जैसे आप मसाज करते हो वैसे ही आपको मसाज करना है, बट आपको हल्के हाथों से करना है। सारी स्किन वाले इसको लगा सकते हैं। आप इसको डेली भी लगा सकते हो और वीक में 2 से 3 बार भी लगा सकते हो। इसको लगाने से आपके चेहरे का जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो ख़त्म होता है, आपके चेहरे के पिंपल के दाग, मुहासे के दाग, ये सारे ख़त्म होते हैं।
दोस्तों, जब तक मैं इसको लगाती हूँ आप देख लीजिए इसे बनाना कैसे है।
इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमें हनी लेना है, यानी शहद। हमें लगभग एक चम्मच, छोटे चम्मच से शहद लेना है। अगर आपकी ऑयली स्किन है या आपको शहद सूट नहीं करता है तो आप उसकी जगह पे एलोवेरा जेल लेंगे। और अगर आपको शहद सूट करता है या आप ड्राई या नॉर्मल स्किन है तो आपको शहद ही लेना है। तो दोस्तों, आपको ध्यान में रखना, ऑयली स्किन वाले को शहद नहीं लेना है। तो मेरी ड्राई स्किन है इसीलिए मैंने शहद लिया है। अब इसमें हमें डालना है हल्की चीनी, यानी आधा चम्मच से भी आधी चीनी हमें डालनी, जितना मैंने डाला है। इसके बाद इसमें हमें डालना है चुटकी भर हल्दी, जो हमारी स्किन के लिए काफ़ी अच्छी होती है। हमारी स्किन में जितने भी बैक्टीरिया होते हैं ना उसको मारने का काम करती है। तो इतनी हल्दी आपको डालना है और इसे अच्छे से मिक्स करना है।
इसके बाद इसमें हमें डालना है एलोवेरा जेल, ताकि एक अच्छा सा पेस्ट हमें मिल जाए। तो इसमें लगभग आधा चम्मच हमें एलोवेरा जेल दे डालना है। और ये रेमेडी हमें मतलब एक ही टाइम के लिए बनानी है। इस तरह से इसे हम स्टोर करके नहीं रख सकते हैं। तो इस तरह से आपको बना लेनी है। ये हमारे चेहरे पे अच्छा सा क्लींजर के रूप में काम करेगा, हमारे चेहरे को एक अलग सा ग्लो देगा, मुहासे के दाग, डलनेस की प्रॉब्लम सब खत्म करेगा। इसको लगाएंगे आप ना तो आपको इसकी खूबी पता लगेगी। जो चीज़ महंगे महंगे फेशियल नहीं करता है वो ये कर लेगा दोस्तों, लगाइएगा ज़रूर। दिन भर हमें अपने स्किन की केयर करने का टाइम नहीं मिलता है, तो ये रेमेडी रात के लिए बेस्ट है। ये हमारी डलनेस, हमारा रूखापन सब खत्म करेगा, हमारा ऑयल ऑयल सब खत्म करेगा, साथ ही साथ हमारी स्किन को तरोताज़ा भी करेगा। इस तरह से आपको अच्छे से मसाज कर लेनी है। मसाज करने के बाद इसको दो से तीन मिनट के लिए छोड़ देना। उसके बाद आपको हल्के गुनगुने पानी से धोना है, ताकि जो आपकी स्किन है ना वो एकदम रिलैक्स करे। अगर आप ठंडे पानी से धोना चाहते हो तो भी आप धो सकते हो, बट मैं ये कहूँगी कि आपको गर्म पानी से अगर आप धोगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। नेक पे भी आप इसको लगा सकते हो। तो चलिए इसे दो मिनट के लिए मैं छोड़ देती हूँ। तो दोस्तों ये दो मिनट हो गए हैं, ये सूख गया है। अब मैं हल्के गुनगुने पानी से इसको धोऊंगी ताकि जो हल्दी का पीलापन है ना वो भी निकल जाए। और ये देखिए दोस्तों, मैंने फेस वॉश कर लिया है। कोई भी मैंने फेस वॉश या साबुन नहीं यूज किया है। मॉर्निंग में ही आपको यूज करना है।
तो दोस्तों इस तरह से आपको इसको लगाना है। ये ओवरनाइट आपकी स्किन पे वर्क करेगी और मॉर्निंग में जब आप अपना रेगुलर रूटीन अपनाओगे ना, जैसे भी आप फेस धोते हो वैसे धोना, उसके बाद देखना ये पूरा दिन आपकी स्किन को फ्रेश रखेगा। साथ ही साथ ये आपकी डलनेस की प्रॉब्लम को भी ख़त्म करेगा। मेल फीमेल दोनों इसको यूज कर सकते हैं। अगर आपको कोई स्किन प्रॉब्लम है, कोई एलर्जी है इसमें पड़ने वाली किसी चीज़ से, तो आप इसका यूज ना करना। और अगर आप में से कोई ऐसा है जो सोच रहा है कि मैं इसको यूज करूं या ना करूं, कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी, तो एक पैच टेस्ट करके देख लेना। अगर कोई प्रॉब्लम हो रही है तो प्लीज़ इसको यूज ना करना, और नहीं हो रही है तो यूज करना और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कि इसका रिजल्ट क्या आया। और सारी स्किन वाले इसको लगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को मैं यहीं ख़त्म करती हूँ। अच्छा लगा तो लाइक करिएगा। बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में।